जय हिंद प्यारे दोस्तों। अगर दोस्तों आप वर्क फ्रॉम होम करना चाहते हैं, आपकी एज लिमिट कितनी भी है, आपके पास कोई क्वालिफिकेशन है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है जो कि आप घर से ही काम करके पैसा अर्न कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपके पास होना चाहिए या तो लैपटॉप हो या फिर आपके पास एंड्रॉइड मोबाइल हो, इन दोनों में से कोई भी एक चीज है तो आप एलिजिबल रहेंगे, क्योंकि जो आपका काम होगा वो वर्क फ्रॉम होम के थ्रू होगा, जैसे कि डाटा एंट्री, टाइपिंग वगैरह सारी बातें आपको इन डेप्थ एनालिसिस करके बता दूंगा। वीडियो को पूरी जरूर देखना और अप्लाई भी जरूर कर देना। इसमें दोस्तों सारी बातें समझेंगे अच्छी तरीके से, पूरी वीडियो जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर कर देना। अगर दोस्तों आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, रिटायर्ड पर्सन हैं और घर से ही काम करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी जबरदस्त होने वाली है। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, ये जो पोस्ट आउट हुई है वर्क फ्रॉम होम की आउट हुई है, इसमें दोस्तों कंपनी के थ्रू Recruitment करी जा रही है। इसमें सारे फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी टेक्निकल फील्ड नहीं मांगी गई है, ना कोई एक्सपीरियंस मांगा है। इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि जीरो से पांच साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल रहेंगे। अगर दोस्तों आप फुल टाइम भी करना चाहते हो तो दिल्ली एनसीआर के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, उसमें मेंशन किया गया है कि जॉब लोकेशन भी आप ले सकते हैं। इसमें दोस्तों सैलरी की बात करें तो 1.5 लाख से लेके 4.75 लाख रुपए आपको सैलरी मिलती है पर एनन के हिसाब से दोस्तों, उसको आप डिवाइड कर सकते हैं। और दोस्तों एग्जैक्ट अगर जो आपको अमाउंट पता करना है तो आपको क्या करना होगा, पहले अप्लाई करना होगा, फिर इनका एक इंटरव्यू फेस करना होगा, उसी में आपकी सैलरी जो डिसाइडेबल होगी, वहां पे आप बार्गेन भी कर सकते हैं दोस्तों, वो डिपेंड करेगा आपकी काबिलियत के ऊपर। इसके बाद बात करते हैं आपका वर्क क्या रहेगा। तो बेसिकली काफी लोगों के कमेंट सेक्शन में ये मैसेज आते हैं कि सर इसमें काम क्या करना होगा, तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, इसमें होगा डाटा लोडर का काम होगा, टाइपिंग का काम होगा, डेटा एंट्री का काम होगा, पावर पॉइंट जो होता है, एमएस वर्ड वगैरह, एमएस ऑफिस बेसिकली आपको पूरा चलाना आना चाहिए, क्योंकि जो एमएस वर्ड और पावर पॉइंट, एक्सेल सीट, इसी में आपका बेसिकली पूरा काम होगा, क्योंकि डेटा एंट्री का काम है दोस्तों। जो आपकी जॉब प्रोफाइल होगी दोस्तों, जो आपकी एग्जैक्ट पोस्ट का नाम है वो एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का नाम है, डेटा एंट्री ऑपरेटर भी दोस्तों इनको बोलते हैं। इसमें दोस्तों आपके पास जो नीडफुल होनी चाहिए वो होना चाहिए, या तो लैपटॉप हो आपके पास, उसके बाद लैपटॉप नहीं है तो आपके पास एंड्रॉइड मोबाइल फोन जरूर होना चाहिए, क्योंकि आप इसी से ही घर से काम कर पाएंगे, कनेक्टिविटी आपकी इसी से ही होने पाएगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा, आपके पास कम्युनिकेशन स्किल भी होनी चाहिए, बोलने का तरीका आपको आना चाहिए, क्योंकि जो आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा सिलेक्शन प्रोसेस के तहत, उसमें आपको जो आपके जजेस होंगे या आपके जो सीनियर्स होंगे जो आपका इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे उनको कन्विंस करना आना चाहिए दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं क्वालिफिकेशन में, इन्होंने साफ साफ मेंशन किया गया है कि आपकी कितनी भी क्वालिफिकेशन है आप एक्सेप्टेड होंगे दोस्तों, बस आपके पास काबिलियत होनी चाहिए दोस्तों। अब मैं आपको एक चीज बताने जा रहा हूं, वो बड़े ध्यान से समझना दोस्तों। जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपको अप्लाई करने के बाद इसमें एक भी रुपया चार्जेस नहीं देना। देखिए दोस्तों, यहाँ पे इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, अप्लाई करने के तक इसमें कोई भी चीज ऐसी मेंशन नहीं है कि आपको इतने रुपए चार्जेस देने हैं, रजिस्ट्रेशन चार्जेस। अगर दोस्तों आपसे कोई भी चार्जेस मांगता है तो आप उसको बिल्कुल भी मत देना, कोई भी अपनी पर्सनल डिटेल्स मत देना। डायरेक्ट अगर आपको वो फ्री में ज्वाइन कराते हैं तो आप ज्वाइन कर लेना, अदरवाइज आप इसको ज्वाइन बिल्कुल भी मत करना। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग माय वीडियोज।